एक पढ़ा लिखा नोजवान जो सरकारी दफ्तर में सर्विश करता है और घर में, गाउं में, साज्ये में अपने भाई बहनों के साथ में रहता है, एक दिन अपनी पत्नी से पूछता है अरे भागवान तो एक बात तो बता, तो 24 घंटे कुछ उदास से क्यों रहती है, या तो कुछ नाक मुछ अड़ाय रहती है, या तुझे कोई बीमारी है देखो जी तम बुझे हो, तो मैं आज साभी बता जीँ, सूशू करने में के फायदा से, अर अपना जी घोडने में के फायदा से, साभ कहरी सूँ, के मेरे बसकी, अब साज्ये में कोईया ने भैस, मैं तो न्यारी रहूंगी न्यारी, मेरे बसकी सारे फुनमे की राजिन तो सुन ले हाँ सुना देख बोलगी क्यों बोलगी तरारे मैं रहूंगी बलम अब नहीं बोलगी तरारे मैं मैं तो रहूंगी बलम अब नहीं बोलगी तरारे मैं नहीं बोलगी तरारे मैं बोलगी तरारे मैं अगर पड़ो संता ने मारे काल जेने छोलेगी बलम अब नहीं बोलगी तरारे मैं मैं तो रहूंगी बलम अब नहीं बोलगी तरारे मैं मा और बाप मा और बाप भाई भावी छोटी छोटी बाहन सें कितना गहरा मेड मारा तन्य नहीं जान से हाथो उपर आखे क्यों तू करती नहीं पिछान से हाथो उपर आखे क्यों तू करती नहीं पिछान से हो जागी हो जागी कमी गुजारे मैं मैं तो रहूंगी बला मुआ बन्यारे में बला बोलगी क्यों बोलगी सरारे में मैं तो रहूंगी बला मुआ बन्यारे में नारा हो के मेरे घर की गोरी भी तवाई हो मेरे छोटे भाई कवारे कोना ब्यासगाई हो अते घर में नारी हो जा कोना असलुगाई हो साजी मेना बड़े जोट में जारे हो पिकोटी हो तुम ठेतरी गड़माओं मिल सरप दो दो चोटी हो संग मा मर के बात रूम में तरह तरह की तोटियो ना आउंगी, उन्हें ना आउंगी, मैं तो ना आउंगी बेटे भुआरे मैं मैं तो रहूंगी बलम अब नारे मैं अरे बोलगी कु बोलगी तरारे मैं मैं तो रहूंगी बलम अब नारे मैं मैं तो रहूंगी बलम बुझारे में गरम पाल के इन भीरों को और कोई चीज सुहाती ना अपने बालक अपना कुणबा दुझी चीज भाती ना घरकुणबे में आग लगो ये आशू एक बहती ना घरकुणबे में रह वेगा तो न्यूही जगडे जोवेगा मैं तो पीयर जारी सुतू मून का कड़के रोवेगा भेले सूवेगा एक लएँ सारे में मैं तो रहूंगी बलम बुझारे में अरे बोलगी क्यों बोलगी ताधारे में बला बोलगी कु बोलगी तरार मैं